ये तो आश्चेहरी की बात है ब्राता इस पार कायर ये इतनी सहस्ता से कैसे हो गया हमें माँ जाना की आवश्यक्ता ही नहीं पड़ी जलतत्य की मड़ी अपने आप बन रही है देवी पार्वती की फूजा ने जंबुकेश्वर जलतत्य की शक्ति को चाकरत कर दिया है अब इससे पहले कि किसी और की दृष्टी इस पर पड़े जा कर इस महीं शक्ति को मेरे पास लेकर आप जो आ किया भाता आज़ा सहज रहकर अपना कार्य करना महादेव और पार्वती के मतभित समाप्त होते नजर आ रहे हैं जैसे जैसे उनके संबन सुधरेंगे हमारी कठिनाईयां बढ़ेंगी सद्ध कामादा नेरी भी यही चिंता है असे एक बार उसंते महाभूत आकाश्टत्यों की मणी हमारे हाथ लग जाए उसके पच्चात गुरू शुकराचार के इमत संजीव ने विद्या से उसमा असुर का चन्म होगा और हमारी चिंताएं सदेव के लिए समाप्त उसमा छोट्स मुखिध तो शडियंत्रकारी ने पनल्लिया अपना विए अधित्थ होता है कि कथा में कोई बड़ा नाट की अमोड आने वाला है मुझे असुरों के शरियंत्रका पता लगाना ही होगा मेत्र आपने मुझे शमा कर दिया ना मेत्र नहीं जब तक आप अपनी भूल नहीं सुधारेंगे मैं आपको ख्षमा नहीं करूंगी मैं करूंगा भूल सुधार मित्र बताएए क्या भूल है मेरी यह सत्य है मित्र कि आप फ्रिदे से देवी अनुसुया के पुत्र है और यह भी सत्य है कि अपनी विस्मृती के पस्चात भी आपको इस बात की अनुभूती है कि आप महादेव है महादेव की अर्धांगिनी महादेव के भक्त और समस्त देवी देवता आपको महादेव मानते है आपके प्रती पूर्णता समर्पित है तो क्या आपका उनके प्रती कोई कर्तव्य नहीं है क्या आपको उनकी भक्ती का आन्शिक प्रतिफल नहीं देना चाहिए क्या आपका उत्तरदाइट केवल अपनी माता के प्रती है बोलिए उत्तर दीजिए मुझे तेरी सफलता पे कर भाया जा मुगी तुझो पहार मांगेगी वो मैं तुझे तूँगा असे एक बार उसा काश तत्तु की मनी मेरे हाथ आजाए तेरा नाम असुर इतिहास में स्वन अक्षरों से लिखा जाएगा जामुकी तू अमर हो गई है माता असमासुर के पसं से चीवित होने वाले मासुर के स्वागत की तैयारी कीजे मासुर का असली स्वागत तब होगा तार का जब वो त्रीदेव के भस्न को ठोकर से उड़ाएगा सत्यका माता सत्यका वो मासुर अपार शक्तियों का स्वामी होगा सुनो दसो दिशाओं मेरे माशस्त्र मासुर अवश्य जनम लेगा और संसार की कोई शक्ति उसे जन लेने से रोक नहीं सकती नारायन नारायन तार का सुर बस्मा सुर के बस्प से उससे भी अधिक शक्तिशाली किसी मासुर को जन देने की तैयारी कर रहा है जब बस्मा सुर के संकट से बचने में महादेव संकट में आ गए थे तब तो ये महासुर संसार के समक्ष और भी भारी संकट पस्थित करेगा मुझे बालशिप को इससे शीग रावकत कराना होगा यदि आपके पास उत्तर नहीं है तो आपको मुझे एक वचन देना होगा कैसा वचन मेत्र? जिस प्रकार आप अपनी माता, देवियन उसुया के घर के आंगन को अपना घर मानते है ठीक उसी प्रकार आपको कैलाश और तीनों लोकों को अपना घर समझना होगा आपको उन सब को भी प्रेम और समय देना होगा यदि आप इस प्रकार का सम्यक वहवार का पालन करेंगे तो मैं आपको क्षमा कर दूँगे मित्र बोलिए आपको स्विकार है स्विकार है मित्र आपको स्विकार है तब मैं आपसे रुष्ट नहीं हूँ मित्र रनाम माता रनाम प्रभु हमें पंच महा भूतों के पांचवे और अंतिम मंदिर की आत्रा पर निकलना चाहिए स्विकार है